ये पुराने समय की बात है। एक बार क्या होता है कि कैंडिडेट होता है, वो कैंडिडेट दूसरे शहरों में जाके, यानी नज़दीकी जो भी शहर होते हैं या फिर कहीं पर भी दूसरे अपने मतलब अपने शहर की सीमा को छोड़कर दूसरे सीमा के अंदर जाके व्यापार करता था। वो कैंडिडेट कुछ समय पश्चात जब वापस आता है तो जो स्थानीय जो निवासी थे उन्होंने उनसे कंसल्ट किया कि आपने तो बहुत सारी दुनिया देखी है, आप कई सालों तक बाहर भी रहे हैं, आप अलग अलग प्रकार के लोगों से मिले भी हैं, वो दूसरे शहरों में दूसरे देशों में रहने वाले लोग हैं, तो आप हमें कुछ जीवन के बारे में बताइए, आप उनके जीवन के बारे में बताइए, आपने क्या सीखा और आप क्या निचोड़ हमें दे सकते हैं। तो जो उन्होंने एक स्पेशल बात बताई उस समय, उसको मैं आप लोगों के साथ शेयर करना चाहता हूं यहाँ पे। और वो बात कुछ नहीं थी, वो बहुत ही सिंपल सी बात थी, लेकिन जो उन्होंने बताया गजब का था। आगे सुनिए, देखिए। मैं samsher Kaushik आपका अपने यूट्यूब चैनल पर हार्दिक स्वागत करता हूं। चलिए शुरू करते हैं उन्हीं कहानी, उसी कहानी को जो बहुत ही यूनिक है अपने आप में। होता क्या है कि वो बताते हैं कि जब मैं दूसरे देशों में, शहरों में गया, दूसरे लोगों से मिला, तो मैंने बहुत कुछ वहां से सीखा। उनमें से जो यूनिक है वो मैं आपको बताने वाला हूं। वो बताते हैं कि उन्होंने एक हाथी के स्वामी को देखा, हाथी के साथ। हाथी का स्वामी जो था, यानी हाथी का जो मालिक था, हाथी का मालिक मदिरा पान करता था और वो मदिरा पान करने की वजह से खुद होश में नहीं था। इसी वजह से उसने अपनी खुद की मदिरा हाथी को भी पिला दी। जैसे ही हाथी ने मदिरा पी तो आप समझ सकते हैं कि असर जीव पर करता ही अल्कोहल। तो मदिरा पीने के पश्चात हाथी ने भी अपने वही रंग रूप दिखाने शुरू कर दिए जो एक शराबी दिखाते हैं। वो भी आप कह सकते हैं कि तोड़फोड़ करने लग गया। तो उसके डर के मारे जो स्वामी है उसका, वो इधर उधर दौड़ने लगा। आपको अच्छे से पता है कि हाथी विशालकाय एक पशु होता है। विशालकाय होने की वजह से ना तो उससे दौड़कर जान बचाई जा सकती है और ना ही किसी पेड़ पर चढ़कर जान बचाई जा सकती है। इस वजह से वो जितना जल्दी हो सका उतना जल्दी नजदीकी एक कुएं के पास गया और उस कुएं के अंदर, वहां जो पहले पुराने कुएं होते थे उसमें पाइप वगैरह का सिस्टम नहीं होता था, कुछ सीढ़ियादार सिस्टम होता था या कुछ इस तरह का सिस्टम होता था। तो वो नीचे की तरफ उन सीढ़ियों के माध्यम से कैसे न कैसे करके गया। वहां जब वो नीचे जाता है तो नीचे जाता है तो कोई नीचे की जो सिल पट्टी या जो मिट्टी वाला जो सेक्शन होता है, जो बिल्कुल नीचे का सेक्शन होता है, वहां तक वो पहुंच चुका होता है। उसके बाद फिर सीढ़ियां खत्म हो जाती हैं क्योंकि पानी का बहाव कभी ऊपर की तरफ आता था, तो कुछ इस तरह का वो कुएं का निर्माण था। अब उसने वहां पर क्या किया कि वो कि हड़बड़ाहट में जब वो वहां पर चला तो उसका उस सिल दर से, उस सिल पट्टी से उसका पैर फिसल गया। जैसे उसका पैर फिसला तो नीचे गिरने लगा। आपको पता ही है कि पुराने जो कुएं होते थे वो नीचे की तरफ से कच्चे होते थे। कच्चे होने की वजह से वहां पर जो नजदीकी जो बड़े बरगद के या इस तरह के जो पेड़ होते थे, उन पेड़ों की जड़ें वहां तक पहुंच जाया करती थी और उस जड़ से वो कैंडिडेट जा लटका। उस जड़ से वो कैंडिडेट जा लटका। जैसे ही वो वहां लटकता है तो ऊपर उसका हाथी उसको देख रहा होता है कुएं के मुख पर आके। उस हाथी ने शराब पी थी। अच्छा, अब वो बंदा देखता है कि मेरे पास बचने के और क्या उपाय हैं। जब वो नीचे देखता है तो उसे नीचे कीचड़ दिखाई पड़ता है और जब ऊपर की तरफ देखता है बिल्कुल टॉप में तो उसे हाथी दिखाई पड़ता है। जब वो देखता है अपने सामने जिन जड़ों को उसने पकड़ रखा था, तो उन जड़ों को देखने पर उसको दिखाई पड़ते दो चूहे जो उस जड़ को काट रहे थे, उन जड़ों को काट रहे थे। एक सफेद चूहा था, एक ब्लैक यानी काला चूहा था। सफेद और काले दोनों चूहे उस जड़ को काट रहे थे। अब आप देखिए कि हालात इतने बुरे हैं कि वो ऊपर देखता है तो हाथी है, बीच में सामने देखता है तो उसको दिखाई पड़ता है ब्लैक और जो व्हाइट चूहे। इतनी ही देर में थोड़े से समय में नीचे की साइड से कीचड़ होता है, उससे थोड़ा सा ऊपर सांप कहीं से निकल के आ जाते हैं, दो सांप निकल के आ जाते हैं। अब बस आप मान के चलिए कि अगर वो नीचे सीधा गिरता है तो कीचड़ में जा सकता है, और अगर वो थोड़ा सा वैसे ही घसीटता हुआ अपने आप को लेकर जाता है कीचड़ तक, तो वहां पर बीच में सांप भी हैं। और अगर हम बातचीत करें ऊपर, तो ऊपर कहीं ना कहीं हाथी है। लेकिन उसने उसी समय देखा कि उस समय जो उस पेड़, उस कुएं के ऊपर, उसी समय उसने देखा कि उस कुएं के ऊपर एक पेड़ है और उस पेड़ के ऊपर एक छत्ता लगा हुआ है, मधुमक्खी का छत्ता। उस मधुमक्खी के छत्ते में शहद होता ही है। अब मधुमक्खी के छत से कहीं ना कहीं से एक बूंद आकर गिरती है। जब वो एक बूंद आकर गिरती है तो सीधा कहीं ना कहीं इस प्रकार के लोकेशन में एक एडजस्टमेंट थी उस बंदे की कि वो जहां लटका हुआ था तो उसके मुख में आ गिरती है और वो उस शहद का, मीठे शहद का आनंद लेता है। सभी जो सुन रहे थे इस कहानी को सुनकर सभी ने आश्चर्य जताया कि मतलब ये सब क्या है, ये किसकी कहानी, कैसी कहानी, हमें कुछ जब ज्यादा समझ में नहीं आया, कृपया आप इसे एक्सप्लेन करें। तो उन्होंने वहां पर एक्सप्लेन किया, मैं यहाँ पर एक्सप्लेन करता हूं इस चीज को। उन्होंने बताया कि हम कर क्या रहे हैं, हम कर क्या रहे हैं। ये जो कहानी है, ये कहानी किसी और की नहीं है, हम सबकी है। अगर आज के सिनेरियो के साथ मैं इस कहानी को जोड़ूं तो कहीं ना कहीं हम लोग जो एक मन रूपी जो हमारा हाथी है उसको हमने मदमस्त कर रखा है।
अपने कुछ कामयाबी के नशे या इस तरह की चीजों को देकर इससे हमारा मन रूपी हाथी मदमस्त हो चुका है और वो हाथी हमसे जो करवाना चाहता है वो हमें करवाता है और उसी की वजह से हम कुएं जैसे संकट में हैं और हम कहीं ना कहीं किसी किसी टहनी पर लटके हुए हैं, क्योंकि हमारी लाइफ बहुत सारे रिस्क से भरी हुई होती है। और जो ब्लैक और व्हाइट जो चूहे हैं वो चूहे क्या हैं? वो कुछ नहीं, वो सिंपल सा दिन और रात है। दिन और रात उस जड़ को काटे जा रहे हैं, यानी हमारी आयु कम करते जा रहे हैं। वो जो जड़ है वो हमारी उम्र है और उस उम्र को कम करने के लिए चूहे व्हाइट और जो ब्लैक है वो उसको काट रहे हैं, वो उसको कम कर रहे हैं। नीचे अगर हम देखें तो सांप जैसे जो दिखाई पड़ रहे थे वो कुछ इस तरह की चीजें हैं कि अगर कुछ भी होता है, हाथ छूटते हैं, कुछ भी होता है, जड़ कटती है, कुछ भी होता है, नीचे गिरते हैं तो वहां पर सांप यानी एक्सीडेंटल जैसी कुछ मौतें हैं। और नीचे जो कीचड़ है उसमें अंतिम जो छोर है हमारा वो तो है ही, लेकिन इसी बीच हम क्या कर रहे हैं, इसी बीच हम शहद की एक बूंद यानी जो इतना सब कुछ करने के पश्चात हमें मिलता है एकमात्र छोटा सा सुख, उसके लिए हम सब चीजों को दांव पे लगा रहे हैं। और आज के सिनेरियो में अगर हम बातचीत करें तो कोरोना वायरस के समय के अंदर, कोरोना वायरस जो बहुत ही तेज गति से पूरे संसार में फैल रहा है, ऐसे समय में भी हम अपने उस एक शहद की बूंद के लिए, अपने उस शहद की बूंद के लिए हम क्या कर रहे हैं, हम घरों से बाहर निकल रहे हैं और अपनी पूरी जिंदगी दांव पर लगा के, दूसरे लोगों की जिंदगी दांव पर लगा के हम उस शहद की बूंद का स्वाद चख रहे हैं। कृपया ऐसा ना करें। हम सब की जिम्मेदारी है, किसी सरकार की जिम्मेदारी नहीं है। सरकार कितने कदम उठा सकती है, जितने उठा सकती है उतने उठा रही है, लेकिन जब तक हम स्वयं समझदार नहीं होंगे, जब तक हम स्वयं घर पर अपने आप को आइसोलेट नहीं करेंगे, जब तक हम स्वयं इसमें अपना योगदान नहीं करेंगे, तब तक सौ प्रतिशत इस बीमारी से हम लड़ नहीं सकते। ये आपके लिए बहुत अच्छी बात है कि आप घर पर रहकर अपनी देशभक्ति दिखा सकते हैं, आप अपने परिवार को समय दे सकते हैं, आप अपने घर पर रहकर कुछ नया सीख सकते हैं। अगर आप अपनी कोई नौकरी या कोई बिजनेस करते हैं तो नौकरी और बिजनेस से संबंधित कोई योजना फ्यूचर की बना सकते हैं। बहुत ही अच्छा और यूनिक समय है, सीखिए जितना सीख सकते हैं। घर पर रहिए हमेशा, जब तक सरकार के लॉकडाउन या इस तरह के जो कोई आदेश हैं उनके आदेशों की पालना कीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद।